घर की मुर्गी दाल बराबर आखिर से अंग्रेजी में क्या कहते हैं? इसे अंग्रेजी में कहते हैं Familiarity breeds contempt Familiarity breeds contempt इसका अर्थ है घर की वस्तू या व्यक्ति को कोई महत्व ना देना होता क्या है कि जो चीज या जो व्यक्ति हमारे पास है हम उसको कमागते हैं उसकी कीमत नहीं समझते उसी को कहते हैं घर की मुर्गी दाल बराबर देखें कि इसे वाक्य में किस प्रकार से प्रयोग किया जाता है मान लीजे हमारे पास एक वाक्य है शादी के तुरंट बाद उन्होंने एक दूसरे में रुची खो दी क्यूंकि घर की मुर्गी दाल बराबर Soon after marriage, they lost interest in each other because familiarity breeds contempt ऐसे ही हिंदी से अंग्रेजी सीखते रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले